आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वन प्लस फोन में अगर आप कॉल सेटिंग्स कर रहे हैं या फिर कॉल कर रहे हैं तो यहाँ पे आता है नेटवर्क और सिम कार्ड एरर तो इसे ठीक कैसे करें इसके लिए वन प्लस में सेटिंग्स ओपन करिए सेटिंग में यह आएगा वाइफाई इसके नीचे मुबाइल नेटवर्क आएगा तो यह मुबाइल नेटवर्क पे किलिक करिए यहाँ पे आएंगे तो उपर यह सिम 1 आएगा सिम 2 आएगा अब जैसे सिम में यह नेटवर्क और सिम कार्ड एरर आ रहा है उस SIM card पे किलिक करिए हमने जैसे कि यह SIM 1 पे किलिक किया यहाँ पर यह Enable आएगा तो यह Enable आपके phone में on है तो इससे बंद करिए और इससे बंद करेंगे तो बंद करने के बाद अपने phone में Enable on करिए फिर से Enable चालू करिए तो अब यह Enable on होने के बाद नीचे Voltee Calls आएगा यह बंद है तो इससे on करिए नीचे Preferred Network टाइप पे किलिक करिए 2G, 3G, Select है तो उपर यह 4G, 5G आएगा इससे Select करिए नीचे Operator आएगा Operator पे किलिक करिए उपर Auto Select आएगा यह On है तो इससे बंद करिए नीचे Off करिए फिर से Off करिए अब यह Searching लेगा तो कुछ Second वेट करिए अब यह Network Select होने के बाद उपर Auto Select आएगा यह On करिए यह Settings Apply होने के बाद फोन को Reboot करिए बंद करके चालू करिए और अब चेक करिए आपके OnePlus फोन में Call Setting में Network और Sim Card Error नहीं आ रहा है तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें